नमस्कार दोस्तों, welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड में दोस्तों यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है उसको रिलीज कर दिया गया है और इंडियन कोस्ट गार्ड में असिस्टेंट कमांडेंट का जो एग्जाम है हर साल यहाँ पर कंडक्ट कराया जाता है, जिसका जो नोटिफिकेशन है यहाँ पर आउट हो चुका है। इसी के बारे में दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो लास्ट तक आप जरूर देखेगा। क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है और लास्ट डेट क्या है, कब से यहाँ पर फॉर्म जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन ये चालू हो रहा है, पूरी डिटेल दोस्तों इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। इस चैनल पर 100% ऑथेंटिक एंड जेन्युइन government भर्ती के बारे में ही बताया जाता है। वहीं दोस्तों बात करें यहाँ पर जो है इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा जो असिस्टेंट कमांडेंट का जो यहाँ पर जो फॉर्म जो निकाला गया है, जिसमें टोटल पोस्ट यहाँ पर 50 निकाला गया है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करें वैकेंसी का, यहाँ पर डिटेल हम बात करें तो किस किस पोस्ट में कितनी वैकेंसी है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि जनरल ड्यूटी के लिए यहाँ पर 30 पोस्ट निकाला गया है, कमर्शियल पायलट के लिए दोस्तों यहाँ पर 10 पोस्ट निकाला गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर टेक्निकल इंजीनियरिंग के लिए 6 पोस्ट है और टेक्निकल में ही दोस्तों इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए यहाँ पर 4 पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों बात करें क्वालिफिकेशन के लिए, तो अगर आप जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास दोस्तों बैचलर डिग्री होनी चाहिए विथ 60% पासिंग मार्क के साथ, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है जो आपने 12th किया हुआ है उसमें दोस्तों यहाँ पर जो मैथ है और फिजिक्स सब्जेक्ट यहाँ पर होना कंपलसरी है सभी के लिए, अगर आप जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। सेकंड दोस्तों यहाँ पर कमर्शियल पायलट के लिए है जिसमें 12th पास यहाँ पर मांगा हुआ है। इसके साथ दोस्तों यहाँ पर कमर्शियल पायलट लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, जो यहाँ पर जो है DGCA द्वारा यहाँ पर इशू होना चाहिए, यानी कि director general of civil aviation के द्वारा यहाँ पर इशू होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जो है थर्ड यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों टेक्निकल इंजीनियर की, तो यहाँ पर दोस्तों इंजीनियर डिग्री वाले जो कैंडिडेट है वो आवेदन कर सकते हैं। और फोर्थ दोस्तों टेक्निकल इलेक्ट्रिकल के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों इंजीनियरिंग में जिन्होंने इलेक्ट्रिकल से किया हुआ है वो दोस्तों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। जो BTech वगैरह होता है वो सभी जो है जिन्होंने किया हुआ है वो इलेक्ट्रिकल के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट बात करें एज यहाँ पर कितना यहाँ पर मांगा गया है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात करें एज की, तो अगर आप जनरल ड्यूटी और टेक्निकल ब्रांच के लिए आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एज इस एज के बीच में आपका होना चाहिए। तो यहाँ पर 1 जुलाई 1997 से लेकर 30 जून 2001 के बीच जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आता है इसके बीच में वही दोस्तों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। जनरल ड्यूटी और टेक्निकल ब्रांच की बात कर रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो थर्ड है कमर्शियल पायलट के लिए जो कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए दोस्तों यहाँ पर 1 जुलाई 1997 से लेकर 30 जून 2003 के बीच जो भी कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ आता है वो दोस्तों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। वहीं फ्रेंड्स बात करें इसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया है, तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले उन कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। जैसे कि आप फॉर्म फिलअप करते हैं ऑनलाइन, उसके बाद दोस्तों आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आपका शॉर्टलिस्ट में नाम आता है तो आपका दोस्तों यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। उस एग्जाम में अगर आप पास हो जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो है आगे जो यहाँ पर जो है मेडिकल वगैरह होगा। उसके बाद दोस्तों फाइनल जो मेरिट लिस्ट है उसको अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। बात करें इंपॉर्टेंट डेट की, तो यहाँ पर दोस्तों कब से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पर चालू हो रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर 6 दिसंबर 2021 से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया दोस्तों यहाँ पर चालू हो रहा है, जो 17 दिसंबर तक आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इसके लिए कर सकते हैं। और ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं joinindiacoastguard.gov.in पे जाके आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आपको करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, अपने व्हाट्सअप स्टेटस पे लगाइए, ताकि सभी को इसका बेनिफिट प्राप्त हो सके। दोस्तों इसी के साथ फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।